अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं शाहरुख गोरखपुर बर्ड सोसाइटी से और आप देख रहे हैं मेरा चैनल shahrukh bird lover। दोस्तों, आज का जो मेरा टॉपिक है वो ये है कि हमें Love Bird purchase कब करने हैं और उनकी ब्रीड कब आएगी। तो अभी दोस्तों काफ़ी ज़्यादा Love Bird की डिमांड चल रही है, तो हर कोई Love Bird का ब्रीडर बनना चाह रहा है। तो मैंने सोचा क्यों ना इस पर एक वीडियो बना दूं कि आप लोगों की थोड़ी सी हेल्प हो जाए। तो दोस्तों सबसे पहले ये जान लीजिए दोस्तों, रिंग म्यूटेशन और non ring mutation, ring mutation और नॉन रिंग म्यूटेशन दोनों अलग-अलग चीज़ है और दोनों की अलग-अलग ब्रीडिंग एज है। नॉन रिंग म्यूटेशन जो दोस्तों है छः से आठ महीने में ब्रीड के लायक हो जाता है और जो हमारा रिंग म्यूटेशन है वो तकरीबन दस से ग्यारह महीने में मतलब ब्रीड के लायक होता है, एडल्ट होता है। तो उसी हिसाब से दोस्तों हमको परचेज़ करने हैं Love Bird, और जो हमें Love Bird purchase करने हैं वो नवंबर से मार्च तक के हमें Love Bird purchase करने हैं। अगर आप फरवरी और मार्च में Love Bird purchase कर रहे हैं तो दो तीन महीने के पट्टे अगर हैं तो आप उनको परचेज़ कर लें, तब कहीं आपको आ, सीज़न के स्टार्टिंग में ब्रीड मिलना स्टार्ट हो जाएगी, क्योंकि उस टाइम तक उनकी एज हो जाती है और फिर वो जब फुल एडल्ट हो जाते हैं तो ही ब्रीड अच्छी करते हैं। अगर आप मई जून में बच्चे ख़रीदते हैं और उसके बाद सितंबर अक्टूबर में एक्सपेक्टेशन करते हैं कि वो अच्छी ब्रीड कर जाए, तो दोस्तों कभी ऐसा नहीं होगा, क्योंकि जब उनकी एज ही नहीं कंप्लीट होगी तो वो ब्रीड कैसे करेंगे। और अगर किसी ने ब्रीड कर भी ली तो इनफर्टिलिटी आएगी अंडे में, और या तो बच्चे कमज़ोर निकलेंगे, बच्चे मर जाएंगे। तो ये सब प्रॉब्लम दोस्तों आती है। अगर आपको Love Bird का ब्रीडर बनना है दोस्तों तो सबसे पहला काम आप उनकी एज देखिए कि जब तक वो उनकी एज ना हो जाए ब्रीडिंग लायक, एडल्ट फुल एडल्ट की एज ना हो जाए, तब तक आप उनको बॉक्स या मटकी मत दीजिए, क्योंकि बॉक्स और मटकी अगर पहले दे देते हैं दोस्तों तो हमारे जो Love Bird होते हैं वो ख़राब हो जाते हैं। एक तो वो अनफर्टाइल अंडे देने लगते हैं, कमज़ोर बच्चे निकालने लगते हैं। तो जब उनकी नींव जो है कमज़ोर हो जाती है ना, तो आगे चल के वो बहुत अच्छा रिजल्ट नहीं दे पाते हैं। जब आप इनको फुल एडल्ट करके इनके ओरिजिनल जो है एज पे इनको बॉक्स या मटकी देंगे तो इंशाल्लाह ये ज़्यादा से ज़्यादा फर्टाइल अंडे देंगे और ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे बचा लेंगे। बहुत से दोस्त मेरे सोचते हैं एक दो पेयर ले आके वो Love Bird के ब्रीडर बन जाएंगे, तो ऐसा दोस्तों बहुत कम होता है, क्योंकि Love Bird में मेल फीमेल बताना बहुत मुश्किल होता है बचपन में, और जब हम पट्ठे खरीदते हैं तो पता ही नहीं लगता है मेल कौन है फीमेल कौन है, और हम बचपन से ही उनको कलर देख के अलग-अलग सेपरेट कर देते हैं कि ये इसका जोड़ा है। बाद में पता चलता है कि फीमेल फीमेल है, मेल मेल है। इस चक्कर में सालों निकल जाते हैं और ब्रीड नहीं आती है। अगर दोस्तों आपको सक्सेसफुल Love Bird का ब्रीडर बनना है तो जो भी म्यूटेशन पकड़िए आप, चार पांच जोड़े उठाइए और पट्ठे उठाइए, एक साथ कॉलोनी में डाल दीजिए, भले ही आपको सेपरेट रखना हो, जब तक वो एडल्ट ना हो जाए, पेयरिंग ना हो जाए, नेक्स्ट बॉक्स मटकी लगाइए। जब वो एडल्ट हो जाए कॉलोनी में, जब वो साथ में बैठने लगें, रात में आप तीन चार पाँच दिन के बाद मटकी बॉक्स लगाने के बाद चेक करिएगा, जो भी पेयर बॉन्डेड होंगे वो रात में आपको मटकी या बॉक्स के अंदर मिलेंगे।
तो उन पेयर को आप पकड़ के अपना सेपरेट कर दीजिए तो इंशाल्लाह अच्छी ब्रीड आएगी। और दोस्तों आ, मैंने भी पहले रखे थे लब्बड़ सात आठ साल पहले तो मैंने भी यही गलती की थी कि सेपरेट रखा था और कहीं से मुझे पेयर मिल गया था। मैं दो महीने तक देखता रह गया, तीन महीने तक देखता रह गया कि अंडे आएँगे अंडे आएँगे और मैंने लब्बड़ हटा दिए थे। लेकिन दोबारा से मुझे लब्बड़ का शौक़ लगा और मैंने थोड़ा सा इसके बारे में रिसर्च किया, कुछ मेरे दोस्तों ने काफ़ी हेल्प की। तो इस वजह से दोस्तों मेरे वहाँ माशाल्लाह से इस बार अच्छी ब्रीड भी आई है, अच्छे बच्चे भी आए हैं। तो मैंने सोचा क्यों ना आप लोगों के साथ ये चीज़ें मैं शेयर करूँ और इससे और भी लोगों की हेल्प होगी कि लब्बड़ ख़रीदते कब हैं, उनकी ब्रीड कब आती है। तो दो चीज़ का दोस्तों आपको बिल्कुल ध्यान रखना है कि लब्बड़ जो आपको ख़रीदने हैं वो नवंबर से मार्च तक में ख़रीदने हैं, तीन से चार महीने के पट्टे, जो कि आपको सीज़न के स्टार्टिंग में ही रिज़ल्ट इंशाल्लाह आने स्टार्ट हो जाएंगे। दूसरी चीज़ एज का बिल्कुल ध्यान देना है दोस्तों कि बिल्कुल भी एज से पहले इनके बॉक्स या मटकी नहीं लगाना है, नहीं तो आपकी ब्रीड ख़राब होने लगेगी। तो दोस्तों ये छोटा सा टॉपिक था, मैंने सोचा आप लोगों के साथ शेयर कर दूं, क्योंकि अगर आपको सेपरेट रखना है तो आप अगर हाई मोटेशन रखना है तो कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, क्योंकि हाई मोटेशन में हर इंसान डीएनए करा के रखता है। और जो हज़ार दो हज़ार का लब्बड़ आता है, तीन हज़ार का लब्बड़ आता है दोस्तों, वो कोई डीएनए नहीं कराता है। अगर आपको दो ही तीन पेयर रखना है, सस्ता ही रखना है, तो आप डीएनए करा सकते हैं, डीएनए करा के रखिए तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो दोस्तों ये थी मेरी छोटी सी वीडियो, मैंने सोचा आप लोगों के साथ शेयर कर दूं, कहीं ना कहीं किसी न किसी की हेल्प हो जाएगी इस वीडियो से। तो दोस्तों मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए दोस्तों खुदा हाफिज़, फिर मिलेंगे।